हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वर्तमान में रासवा सांसर ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार बिवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पतपर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था किस तरह से मुक्तार अंस सिंग मकनु सिंग मुडियार गाउं के थे जो उसी थाना छेत में पड़ता है और वो हर्शंकर तिवारी के सूटर थे सतर कसी के दसक में जितने बड़े मर्डर हुए साधू सिंग मकनु सिंग करते थे यह उनका गुर्गा था इसको बदमासी का बड़ा सौक था तो यह बड़े गाइंग लीडर मिल गए उसमें था उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को थाकुर रंपस सिंग की हत्या उनके भतीजे साधू मकनु सिंग ने किया डेड़ विस्वा जमीन पर और जिसके सिल्सले मेरी पुस्तक आई अभी डेड़ विस्वा जमीन यूपी कराम फाइल यह सीधा मुक्तार से जुड़ा हुआ है तो यह जब वहां मर्डर हो गया उसके भतीजों ने किया तो 10 सिंग होते थे इन सब लोगों ने मिल करके मकनु सिंग का मर्डर कर दिया जो में गुरू था मुक्तार अंसारी का और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला इसका नाम तो नहीं आया लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था दो जनवरी 86 को थाना साइद पूर छेतन में जब इसने दो भाई बिरंदर सिंग बेडा और डाक्टर राम बिलाज सिंग जो रंपस सिंग के बेटी थे उनको मार दिया फिर मुक्तार ने इनका था मुक्तार का वह अपना अफजाल अंसारी बिधायक बन चुका था उसके प्रयास से ये जेल से आगे हास्पिटल में उनके पतनी को बच्चा हुआ था सुबह सुबह एक गाड़ी पहुंचती अमबेस्टर उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है और उसके साधू सिंग के मारने बाद ये पूरा गैंग पहुंचा मुडियार घाओं में और वहां उसका भाई धामोदर था उसको मार दिया एक रमा संकर सिंग मार दिया घर करनोकर मार दिया और साहब सिंग ले गया धानापुर वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनु ग इंडर्स में लोग मरें तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बदमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वो 85 में विधायक बन गया कमरिस पार्टी से अब 93 में मुलायम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम मुक्तार चाता था गाजीपूर सदर से चुनाओ लड़ना मानवर कासी राम जो जाते थे सबीदिन सिदीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाजीपूर में वहीं रुकते थे तमाम जो बड़े-बड़े नेत थे बाम सेफ के इसके मुक्तार अफजाल ने सोर्स लगा करके कि गाजीपुर सदर मुक्तार को मिल जा है। मुक्तार जेल में था। मानवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये। उन्होंने अपने एक सायोगी बिसुनात नाम मुनीब दलित थे। उनको जनरल सीट्रे टिकट दिया। 20 नॉम्बर 1993 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था। और 19 की रात में 11 बजे विसुनात राम मुनीब दलित घर से निकले और दो गाड़ियां आती हैं मोटरसाइक लिए और तला तल गोली मारती हैं मारती है गया। मुक्तार अंसारी ने तो कासिराम जी ने टिकट दिया कालासनात यादों को और रोते हुए पहुचे किसा मुक्तरवा मार देगा। उस चुनाओं ये आतंग था कि टिकट मिला स्योवर जीतना था और कालासनात यादों ने हिम्मत नहीं की लड़ने की। और उसने तो यहां तक किया जो एसपी जाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे, मुक्तार रहने नहीं देता था। कुछ बड़े सब अच्छे अफ्टरतनात हुए, मैं कुछ का नाम बता दूँ, जावी दामर डी जी हुए, चार दिन, पंद्रा दिन, जमाल अश्रफ बीस दिन, संदीव सालूं के दो म अभै संकर चार मा, बिरंदर कुमार अठाइस दिन, अविनास चंद्रा दो मा, अखिल कुमार आज कले एडी जी हैं, एक मा, राजे सिरवास्तों ग्यारा दिन, इर रविंदर तीन मा, तरुन गावा तीन मा, इनके सिरवास्तों पंच माह पंद्रा दिन, डाक्टर अगर उसके हमसार कोई SP नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था, और उनको रखता तो जिसके हमसार काम करने, और सही बात, इसका काम क्या था अफराद, और जो सिपाही इसने भरती कराए, मैं एक साफ बना चाहता हूँ, कि पोलिटिकल के अलामा, जो इसने भरती कराए, जो फूलिस फोर्स को क्रिमिनलाइज किया, तो इसके क्राइम को बढ़ाने में, इसको म जिल्हानाटर होता था, संसदी चुनाउ हुआ, और आजिल्हानाटर ही नोडर अफसर होता है, हमारे पूरे परदेश में, बहुत अच्छा चुनाउ हुआ, जैसे सुभा चुनाव हुआ हुआ महामदाबाद इसका जो अपना में कस्बा है एक बियार थे बीजे पी के ओवर कर उनको एक सैंताली से धरड़ा धर गोली मारी दासत हो जाए तमंचस मार सकते थे एक सैंताली से फिर दिन में करीव एक वजे मैं बैठा कंट्रोल रूमें देख रहा था वहाँ पर एक अवलेस राय थे मरोसिनाजी के गाउं के असपास के उनको एक सैंताली से मार दिया दस्यों बूत पर बाहर एक सैंताली से फाय दना दन इसके जितने गुर्गे अताउर रहमान बाबू सहाबू मुन्ना बजरंगी ये सब चल रहे थे और दीपक सरमा एस पी रोकने का प्रयास नहीं और मुझे आई जी जोन को भेजना पड़ा केल मीना को लेकिन तब तक मुक्तार का अपना काम कर चुका था और ये 2004 में ये सांसद बंगे मैंने रेक्मंट किया था ये गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मांड कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिं सिंग थे इसका नंबर सर्वलांस पर था और ये 2004 की बात है जनवरी इसने लाइट मेशीन गन महवाई और जिससे कि क्रशनानंद राय को पांसो मीटर रेंज से मार दिया जाए पाउर फुल उपन होता हमारा इंफैंटरी का उसके बाद चो छे सो गोली पर मिनेट फायर कर और धेर सारे कार्तुस पखट दी पोटा होता ते जमानी अटल विहारी वाजपई जिसको मन मोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया तुस्टी करण की राजनीत में तो पोटा कमकदमा कायम हो गया है और उसमें मुन्नर यादो मुक्तार अंसारी बावुला लिया दो उसके बाद जैसे पहाड़ तूट पड़ा हो और मुलाहिम सिंग जी ने अपना एडी जी लान ओर थे एक डी जी को उसको इतना प्रताडित किया गया डिप्टी एसपी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस दिफा दे दिया अब चुकि पोटा कमकदमा कायम हो सारी पॉलिटिकल पार्टी चाहिए वो अखले शादवाओं शिपालियादवाओं या आने जो दल हों कॉंग्रेस के निता हों वो सब जो है वो कह रहे हैं कि कही ना कहीं इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पाइनल से जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मुक कर लिये हूं हो किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूद ही मैस्टर इंक्वारी ओडर है एस साइटी बना करके पीर पुलिस तो कर रही है यह जो पार्टिय तो अखलेश काते थे कि रास्ते में कहीं इसको गाड़ी न पलट दी जाए अतिक आमद के बारे में अखलेश नहीं कहा था गाड़ी न पलट दी जाए लेकिन अखलेश यादो कांग्रेस नहीं देखेंगे क्रिशना रंदाज की पतनी पर क्या भी था जो इसने धरजनों म माडर किया उनके परिवार कावियत है तो केवल एक ओट बाइंग के राजनीत के लिए प्रभाविद करने के लिए पाट्निया कर रही है इसको कोई सीवियाई जांच की जरूरत नहीं जो किलियर कट केस है उसमें वो आ चुका है जांच हो रहा है इन्वस्टिगेशन हो रहा है इसमें कोई सीवियाई जांच की जरूरत नहीं है यह किवल वही लोग है जो उससे जो ओट बाइंग के सौधागर है और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगा पाली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिहिक आमद असरप का कोई रूल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिहिक के घर जाकर उसके कुट्य से हाथ मिला रहे थे मानने मुला हम सिंग जी और वो के सीवियाई में गया अभी 29 मार्च को छे को इतने नहीं चंबल के ढकायद चहो निर्वो गूजर हो ददुआ ठोकिया हो मैंने कहा नहीं ददुआ के उसके भाई और उसके बेटा और भाईयों को मुला हम सिंग ने समाजबादी में उस समय दिया जब ददुआ पर 7 लाग का इनाम था फरार था तो इवन एलक्सन जब पाते थे तो चंबल के ढकायद फर्मान जारी करते थे समाजबादी पार्डी को उच्म देते थे निर्वेग उजर इतना वह पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्डी का हीरो हूं उसका फर्मान जारी करते थे बूत कैप्च पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइश कर लिए हैं तो यह जोगी राज है मोदी राज है इसमें जीरो टालरेंस है और यह आज इस्तिती यह बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग क करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच टिलियन की कुनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जोगी आदित अनात का होगा तो उत्तर प्रदेश प आपना गेंग तैयार किया किस तरह से काम किया किस तरह से राजनेताओं की सहप आकर राजनित में बड़ा एक मुकाम हासिल किया उन सब बाताओं के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरीदी केमर परण संञी बर्मा के साथ पवरं गौड नपकीटीन डिल्ली